Hello friends, welcome back to the my channel. मेरा चैनल पसंद आए लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें। तो आज मैं बनाने वाली हूँ मिल्क पाउडर से दही। जी हाँ, आपने सही सुना है, मिल्क पाउडर की दही बहुत अच्छी जमती है और बहुत टेस्टी भी होती है क्योंकि इसमें फ्लेवर भी होते हैं। तो मेरे पास जो पाउडर है इसमें वनीला वाला फ्लेवर है और ये काफ़ी टेस्टी लगता है। तो देखिए, मैंने एक बर्तन में सारा पाउडर निकाल लिया, उसके बाद गुनगुना पानी ऐड करा है। आप चाहे तो घड़े का पानी भी यूज़ कर सकते हैं। घड़े के पानी से अच्छे से मिक्स हो जाता है, उसमें लम्स या गुठली नहीं बनती है, काफ़ी अच्छे से रेडी हो जाता है दूध। लेकिन जब गुनगुना पानी इसमें ऐड करते हैं तो गुठली बन जाती है, थोड़ी मेहनत लगती है उसे बनाने में, वैसे वो भी अच्छे से बन जाता है। तो उसे अच्छे से पहले मिक्स कर ले, उसके बाद में देखिए गरम करना है हमें, एक उबाल आने तक अच्छे से गरम कर लेना है और उसके बाद हम इसकी दही बनाएँगे। और दही बिल्कुल जो हम मार्केट से लाते हैं ना, पीस बने हुए रहते हैं, बिल्कुल वैसी वाली दही बन करके रेडी होती है और काफ़ी टेस्टी भी होती है क्योंकि इसमें फ्लेवर होते हैं पाउडर में। और मेरे पास जो है वो वनीला फ्लेवर वाला है, तो काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है इसका। तो देखिए, मैंने दूध गर्म कर लिया है, अच्छे से उबाल ले लिया है। मेरे पास दोनों दूध है, जो डेली यूज़ करती हूँ मैं वो दूध भी मैंने रखा है गर्म होने के लिए और ये पाउडर वाला भी। तो दोनों का एक एक उबाल ले लिया, उसके बाद बिल्कुल रूम टेम्परेचर पर आने दिया है इस दूध को। और उसमें मैंने थोड़ी सी दही ऐड करनी है, तो मैंने पहले चेक करने के लिए दही जमा रखी थी, वही वाली दही मैं इसमें ऐड कर रही हूँ और काफ़ी अच्छे से दही बनती है। मैं डायरेक्टली आपको नहीं बता रही थी, पहले मैंने इसे चेक किया हो और काफ़ी अच्छी दही बन के रेडी हुई थी, तभी मैं आपको बता रही हूँ। तो देखो, दही जमाने का एक राज रहता है। दही में आप डाल, जो दूध रहता है हमारा, उसमें आप डाल दीजिए थोड़ा सा दही और बिल्कुल उसे ढक्कन लगा के छोड़ दीजिए। बार बार उसे टच नहीं, नहीं करना होता है, हिलाना डुलाना नहीं रहता, बस एक बार दही डाल के मिक्स कर लो चम्मच की हेल्प से, उसके बाद ढक्कन लगा के छोड़ दो, करीब 12 घंटे छोड़ देना। और मैंने रात भर इसे छोड़ दिया था, अभी 11 बज रहे थे, 11 बजे के करीब मैंने ये दूध खोल के देखा है। तो देखिए इस तरह से जम के रेडी हो चुका है, बिल्कुल आप देख ही पा रहे होंगे पीस की पीस बन गए हैं। हाँ, थोड़ा पानी इसमें हो जाता है लेकिन इतना तो चलता है और काफी अच्छे से दही बन जाती है। और इसे आप दिन भर भी छोड़ देते हैं ना तो इसमें थोड़ा खट्टापन आ जाता है, क्योंकि ये जो दही रहती है इसमें खट्टापन जल्दी आता है। तो बस अगर हम फीका रखना चाहते हैं और आपको फीकी दही पसंद है तो बस इसे जमते ही फ्रिज में रख देना होता है। तो बस मेरी दही रेडी हो चुकी है देखिए। और आज मैं बनाने वाली हूँ लस्सी और मुझे फीकी दही चाहिए यहाँ पर। तो इस दही में मैंने डाल दिया था थोड़ा सा शक्कर, इलायची पाउडर और वनीला फ्लेवर तो पहले से इसमें मिक्स है, तो वनीला का इसमें काफ़ी अच्छा टेस्ट आता है। तो बस इसे अच्छे से मिक्स कर लिया, फेंट लिया था। आप चाहे तो मिक्सी से भी फेंट सकते हैं, मैंने हाथ से ही फेंट के रेडी कर लिया है, ग्लास में डाल दिया है। और आप चाहे तो इसके ऊपर आइसक्रीम वगैरह डाल के और आप इसे खा सकते हैं, काफ़ी टेस्टी लगती है। बस हम तो इसे ऐसे ही फ्रिज में छोड़ देंगे और उसके बाद में इसे यूज़ करेंगे और बहुत अच्छी बनती है। इस तरह से आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे बताइएगा आपको कैसी लगी। तो अब हम बनाने वाले हैं आज यहाँ पर Besan Ki Roti और Besan Ki Roti बहुत टेस्टी बनती है, आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा। तो इसके लिए बहुत इजी है, तो ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगती है, एक बच्चा भी बना सकता है, काफ़ी बढ़िया सी रोटी बनती है। तो चलो मैं आपको दिखाती हूँ। बेसन घोल लीजिए, आपको जो जो पसंद है सारे मसाले बेसन में डाल लेना है, तवा चढ़ा देना है, तवा पर तेल लगा लीजिए और इस तरह से उस पर हमारा जो बैटर रेडी कर रखा है वो डाल लेना है। बैटर को इस तरह से चम्मच की हेल्प से फैलाना है और धीरे धीरे करके फैलाते जाएं। और अगर आपको लिक्विड ही लग रहा है कि नहीं ये ज़्यादा लिक्विड हो गया है तो थोड़ा सा फैलाने के बाद दो मिनट छोड़ दीजिए और थोड़ा गाढ़ा हो जाए, उसके बाद फिर से इसे फैला ले पूरे में। और आपको जैसी पसंद है, किसी को मोटी वाली रोटी पसंद होती है, किसी को पतली पसंद होती है, जैसे मुझे पतली पसंद है तो मैं इसे अच्छे से पूरा फैला लूंगी। अगर आपको मोटी पसंद है तो इसे उस हिसाब से फैला करके रखना है और दो से पाँच मिनट तक इसे बिल्कुल ऐसे ही छोड़ दीजिए। तेल हमने पहले ही लगा रखा है, डीम आंच पर ही पकाना है, तभी ये अच्छे से पकती है। जब ये एक तरफ से अच्छे से हो जाएगी तो देखिए इस तरह से हम पलट लेंगे और पलटने के बाद उसमें दोबारा ऊपर से तेल देंगे अच्छे से और फिर इसे हम खाएंगे। इसे आप चटनी, अचार, सॉस, आपको जो भी पसंद है, जैसे कढ़ी हो गया, किसी के भी साथ खाइए, काफ़ी टेस्टी लगती है और बहुत अच्छा टेस्ट आता है। हम हमेशा मक्की या गेहूं की रोटी खाते हैं तो हमें कभी-कभी कुछ और भी ट्राई करना चाहिए और बहुत अच्छा लगता है। तो मैं इसकी सब्जी वगैरह बनाया करती थी, तो बस इस वजह से कभी कभार ऐसा लगता है ना कि आज रोटी नहीं खानी है, तब इस तरह से बना के खाइए, बहुत अच्छा लगता है, टेस्ट भी बढ़िया आता है। तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा। Thank.